अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज हम चैप्टर नंबर नाइन के पार्ट थर्ड स्टार्ट कर रहे हैं। पार्ट थर्ड के हम रिवीजन करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है यूजेस ऑफ एंटीवायरस। एंटीवायरस की uses. An antivirus software is used for detecting, repairing and removing virus infected files from a computer. Antivirus software जो है वो हम यूज़ करते हैं डिटेक्टिंग करने के लिए, रिपेयरिंग करने के लिए, रिमूव करने के लिए वायरस को जो कंप्यूटर में, कंप्यूटर के फाइल्स पे वायरस की वजह से इन्फेक्शन फैला हुआ है उनको रिमूव करना, इनको रिपेयर करने के लिए हम एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं। You should also make sure antivirus set stays up to date. हम एंटीवायरस को उसमें इसलिए लाते हैं, इसलिए बनाते हैं ताकि उस उसमें से वायरस जो है वो निकाल सके और उनको अप टू डेट जो है अपडेट करते रहें, ठीक है। To save your computer against computer virus, हमें हमारे कंप्यूटर को हम वायरस से बचाने के लिए हम एंटीवायरस उसमें अपडेट करते रहते हैं। वॉर्म्स एंड ट्रोजन्स, जो उसमें वॉर्म्स ट्रोजन्स होते हैं। You should invest in antivirus software such as, हम वहाँ पे एंटीवायरस जो है इन्वेस्ट करते रहते हैं। Norton, Panda antivirus, E trust, E Z, Aroma suites, quick heal, Trend PC clean, web link, F secure antivirus, M C A F, quick A V G professionals. You shall install an antivirus software package to scan virus on your computer systems. हम इसको इंस्टॉल करने के बाद इस वायरस, इस एंटीवायरस को वहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद हम इस बार बार कंप्यूटर सिस्टम्स को हम बार बार इसको स्कैनिंग करते रहते हैं ताकि वायरस से बचे रहें हमारे computer. Scanning of the computer. Let us follow the given step to scan a computer system using an antivirus software. चलो हम यहाँ पे कुछ स्कैनिंग के स्टेप्स पढ़ते हैं एंटीवायरस के सॉफ्टवेयर के।
फर्स्ट स्टेप है ओपन द एंटीवायरस विंडो. हमें एंटीवायरस विंडो जो है उसको ओपन करना है, पहला स्टेप। दूसरा step, click on the scan option. उसके बाद हमें स्कैन ऑप्शन पे क्लिक करना है, दूसरा स्टेप। थर्ड स्टेप है click on the full system scan option to scan all the drive of the computer. हमें उसके बाद फुल सिस्टम पे स्कैन पे ऑप्शन पे क्लिक करना है ताकि हमारी पूरे कंप्यूटर के जो ड्राइव्स है उनको स्कैन कर सकें। After the completion a message confirming the protections of a computer appear. उसके बाद वो हमें एक मैसेज मिलेगा हमें कंफर्मिंग का कि ये प्रोटेक्शन हो चुका है computer. It tells you that computer is safe. वो हमें क्या बताएगा, कंप्यूटर जो है वो सेफ है बोल के एक मैसेज आएगा। Fourth step, click on choice button to finish the task. हमें एक चॉइस बटन, क्लोज बटन है, सॉरी क्लोज बटन है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद टास्क जो है वो हमें फिनिश करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे पिक्चर भी बना हुआ है। पहला स्टेप विंडो को ओपन करना था, ठीक है। कोई click on open quick heal antivirus. उसके बाद हमें स्कैन का ऑप्शन, सेकंड स्टेप यहाँ पे आप देख सकते हैं, सेकंड स्टेप स्कैनिंग है, इस पर क्लिक करना है। थर्ड स्टेप, उसके बाद हमें सिस्टम स्कैन, पूरे सिस्टम स्कैन करना है हमें फुल सिस्टम को। तो यहाँ पे सिस्टम स्कैन है, फुल सिस्टम स्कैन, उस पर क्लिक करना है। फोर्थ स्टेप, इसके बाद हमें जब इसको स्कैनिंग होने के बाद हमें एक मैसेज मिलेगा। मैसेज मिलने के बाद हमें यहाँ पे क्लोज़ का ऑप्शन आएगा, तो हमें उस पर क्लिक करना है, ठीक है। स्क्रीन जो है वो इसी तरह से आएगा जिस तरह यहाँ पे आपके बुक में पिक्चर बना हुआ है, ठीक है। Scanning external devices. When you attach an external devices such as CD-ROM or pen drive to your computer system, आप इसमें जब सी डी रोम्स वगैरह डिवाइसेस वगैरह जब इसके साथ अटैच करते हैं आपके कंप्यूटर सिस्टम्स के साथ, the antivirus software ask to confirm scanning. Antivirus आपको एक कंफर्म करेगा कि इसको स्कैनिंग करने के लिए कहेगा, ठीक है। As you click on the full systems option, फिर उसके बाद आप जब फुल सिस्टम स्कैन पे ऑप्शन पे क्लिक करोगे स्कैनिंग बिगनिंग, फिर स्कैनिंग होना शुरू हो जाएगा। A message is display upon the detecting of any view and antivirus, delete it after tasking permission from you. उसके बाद एक मैसेज जो है वो डिस्प्ले हो जाएगा। उसके बाद आप कोई इनको व्यू कर सकते हैं किसी पे भी। एंटीवायरस, ठीक है, जो है वो डिलीट हो चुका है कि वहाँ से वायरस जो है वो डिलीट हो चुका है। इट आफ्टर टेकिंग परमिशन, उसके बाद वो हमसे परमिशन लेगा, फ्रॉम यू, आपसे परमिशन लेगा। सेफ कंप्यूटर कंप्यूटिंग पैरासाइट्स, ठीक है। There are various safe computing parasites that can help you in protecting. यहाँ पे अलग अलग तरह की कंप्यूटिंग पैरासाइट्स है जो कि आपको इस वायरस से सेफ रखेगा, प्रोटेक्ट करेगा आपके कंप्यूटर को आने वाले वायरस से। Your computer against virus. Antivirus software, in case you don't have antivirus software program, in case मान लो कि आपके पास एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं होगा, इन्वेस्ट इन वन। आपके पास एंटीवायरस नहीं होगा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, तो वहाँ पे आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है। हमेशा हमें कंप्यूटर में एंटीवायरस रखना चाहिए ताकि ये हमारे कंप्यूटर को बचा सके। Scan your computer on a regular basis, हमें हमेशा हमारे कंप्यूटर को रेगुलर बेसिस पे स्कैनिंग करते रहना चाहिए। Your scanning systems with antivirus software periodically, जब हम अपने कंप्यूटर को बार बार स्कैनिंग करते रहेंगे तो हमारा कंप्यूटर सिस्टम जो है वो सेफ रहेगा। Update your antivirus software on regular base, regular base पे हमें एंटीवायरस को अपडेट करते रहना चाहिए। Keep your antivirus software up to date regularly in order to save from any kinds of virus. हमें इसको एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को अपडेट करते रहना चाहिए रेगुलर बेस पे ताकि ये वायरस को वायरस से बचे रहें हमारा कंप्यूटर। कीप बैकअप, बैकअप करते रहना चाहिए। Backup your files on regular basis, regular basis पे फाइल्स को बैकअप करते रहना चाहिए। Always maintain copies of your essential files, हाँ एसेंशियल फाइल्स को मेंटेन रखना है हमेशा कॉपीज़ को आपके। Turn off email preview, email preview है उसको टर्न ऑफ रखना है। Turn off the preview in function if your email software has one, ठीक है। Scan floppy disk, before you use the disk scan floppy disk from the computer with antivirus software. हमें इस डिस्क को, फ्लॉपी डिस्क को इसमें यूज़ करने से पहले हमें इसको स्कैन करना है, ठीक है। Antivirus. Protect your floppy disk, Write protect any floppy disk you place into another computer ठीक है, ये आपको प्रोटेक्ट करेगा किसी भी फ्लॉपी डिस्क किसी भी जगह, किसी भी कंप्यूटर पे। If the computer has a boot sector virus computer जो है वो अदर्स कंप्यूटर में बूट सेक्टर में वायरस होगा तो राइट प्रोटेक्ट ये आपको प्रोटेक्ट के लिए कहेगा। On the disk will save उसके बाद डिस्क जो है वो सेव रहेगा। It from becoming infected the virus और ये वायरस से, इन वायरस के इन्फेक्शन से इसको सेव रखेगा। Scan all email sorry scan downloading files जो आपने डाउन फाइल्स डाउनलोड किया है, उनको भी स्कैन करते रहना है, जो आपने इंटरनेट से किया है, क्योंकि इंटरनेट के थ्रू भी हमें वायरस आ जाते हैं हमारे कंप्यूटर पे। Scan all email email attachment जो सारे ईमेल अटैचमेंट हैं, उनको भी स्कैन करते रहना है, ठीक है। उनको यूज़ करने से पहले, ओपन करने से पहले। Beware of email attachment from unknown source unknown source ठीक है, उनको रिमूव करते रहना है, ठीक है, हमेशा हाँ, उनको ओपन नहीं करना है या ना उनको अटैच करना है, ठीक है। उसके बाद be alert pay attention a new about virus alert एक वायरस आल्ट मिलेगा। You may intend subscribe a virus alert हमें इसको एक वायरस आल्ट होगा, उसको सब्सक्राइब करने के लिए कहेगा, हमें उनको नहीं करना है, ठीक है। Email notice from one the antivirus फिर हमें एंटीवायरस को वहाँ पे रखना है, बनाना है तो एंटीवायरस जब वहाँ पे होगा तो वायरस वहाँ पे भी नहीं आ सकेगा, ठीक है। आज की टॉपिक यही तक, खुदा हाफिज़।